खंड शिक्षा अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी। अगर हम कहें इसको जो है, अगर हम इसको दोनों को मिला देंगे, आ और आ, आ को, आ और अ को मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, दीर्घ स्वर संधि हो जाएगी। मैं उस पर बाद में बात करूंगा। यानी आपका खंड शिक्षा अधिकारी जो, जिसको आप लोग ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर कहते हैं, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर भी कहते हैं, कहते हैं कि नहीं, ठीक है, ये भी कहते हैं। और शॉर्ट में इसको आप BEO कहते हैं, BEO कहते हैं। आपको इसमें जीएस का पोर्शन प्री में आता है, प्री को लेकर के, जिसको पुनः मैं आपको दोहरा दूं ये बात, पुनः पृष्ठ कर दूं कि आप जो है इसके संदर्भ में, जो प्री के संदर्भ में, प्री कम मेंस का जो ये बैच है, इस संदर्भ में रवि सर ने एक शानदार वीडियो बनाया है और उसमें सारी बातें आपको बता दी है। पुनः मुझे पुनरुक्त करने की कोई इसमें आवश्यकता नहीं है, वो पुनरुक्त करना पुनः टाइम किल करना है। हम अपने मुख्य बिंदु पर आते हैं, मेन पॉइंट पर आते हैं। क्या है, हिंदी में अगर आप देखेंगे BEO में हिंदी में आप आएंगे तो एक पेपर होता है हिंदी का, यानी सामान्य हिंदी का, सामान्य हिंदी का पेपर होता है, सामान्य हिंदी एवं निबंध का पेपर होता है। यह टोटल एक पेपर ही होता है, सामान्य हिंदी एवं निबंध का होता है। अगर आप प्रारूप जानते हो तो ठीक है, नहीं जानते हो एक छोटा सा प्रारूप मैं बना देता हूं ताकि आप जो है कम से कम समझ सकें। मेंस में जो होता है वह दो पेपर होते हैं, एक जीएस के होते हैं, एक हिंदी के होते हैं। तो जीएस वाले सेगमेंट में जीएस के हमारे जो विद्वतपूर्ण यहाँ के शिक्षक हैं वो आपसे बात करेंगे, और दूसरे खंड में यानी खंड ख में, यानी एक सेक्शन होगा, ये ए सेक्शन होगा किसका, यह जीएस का होगा, यानी सामान्य अध्ययन क्या होगा, जीएस का होगा आपका, जीएस का होगा। इसके बारे में टोटल रवि सर ने आपसे पूरी बातें, प्रीकमेंस आदि सारी बातें उन्होंने किया है। जो सेक्शन बी होगा यानी जो दूसरा पेपर हो आपका होगा, यह क्या होगा, यही पेपर आपका हिंदी का होगा, जिसके बारे में हम आपसे कह रहे हैं कि यही पेपर क्या होगा, यह सामान्य हिंदी एवं निबंध होगा। आप ये जानिए कि यहां सामान्य हिंदी जो है, यहां दो पार्ट हैं।
दो पार्ट हैं, एक सामान्य हिंदी का और एक निबंध का, लेकिन पेपर एक ही होगा, ये ध्यान में रखिएगा। पेपर एक ही है, कितने घंटे का है? तीन घंटे का। ये पेपर है 180 मिनट का, अगर मिनट में लिखेंगे तो ठीक है, नहीं तो थ्री आवर्स का ये पेपर है, यानी यह तीन घंटे का क्या है, ये पेपर है। आपको इन तीन घंटों में इन दोनों को क्या करना है, समाहित करना है, यानी सामान्य हिंदी को भी आपको देखना पड़ेगा, इसी में एसे को भी देखना पड़ेगा। तो पहले हम क्या करेंगे, इस बिंदु पर आपसे बात करेंगे, इसमें भी एक पॉइंट और इसमें दो पॉइंट। यहाँ से आपको जो पहला पॉइंट है सामान्य हिंदी का, इससे कितना पूछा जाएगा, सौ अंक का पूछा जाएगा। ऐसे कितना होगा, ये भी सौ अंक का होगा। यानी कुल मिलाकर के अगर आप देखेंगे तो ये कितना हो गया, 200 अंक हो गया। क्या हो गया, 200 अंक हो गया। समय कितना हो गया, तीन घंटे हो गया। समय कितना, तीन घंटे आपका समय हो जाता है। एक चीजें क्लियर हुई, तीन घंटे 200 अंक। अब इसको थोड़ा सा हम और सूक्ष्म अध्ययन इसका कर लें ताकि हम जान सकें कि हमको कैसे तैयारी करनी है और कितनी रणनीतिक तैयारी करनी है। ये होना चाहिए। अगर रणनीतिक तैयारी नहीं होगी तब तो फिर खत्म कहानी। आपको समय से पहले, और लोक सेवा आयोग है, लोक सेवा आयोग ये नहीं करता है कि आपको आठ महीना, दस महीना, बारह महीना इसके कैलेंडर होते हैं, उस कैलेंडर में शामिल किए जाते हैं। कैलेंडर संशोधित करके ये मैक्सिमम तीन महीना, चार महीना, पांच महीना देता है और पूरी जब से लेता है पूरा आपको बता देगा, उसी के अंदर ले लेगा। हाय हाय करते रह जाएंगे सिलेबस, और क्या होगा, हम तो सिलेबस आपका कंप्लीट करवा देंगे। लेकिन आप ये सोचिए, आप पैसा भी देते हैं, समस्या कहां आती है कि आप पैसा भी देते हैं, पैसा भी खर्च करते हैं, समय भी खर्च करते हैं और सफलता भी हाथ नहीं लगती है। क्यों? कभी आप इस पर गौर से विचार करिएगा। कारण यह है कि हम पैसा ये सोचते हैं कि जब हमारा वैकेंसी आ जाए तब हम तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं। उसके बाद पता चलता है कि दो तीन महीने का या चार महीने का उसने समय दे दिया, अब उसमें भागम भाग मचाए हुए हैं। सर जल्दी कंप्लीट करिए कोर्स, सर तो कोर्स कंप्लीट कर लेंगे चूंकि, लेकिन हम कितना कर पाएंगे ये सबसे महत्वपूर्ण होता है और ये मायने रखता है।
समय से पहले अगर हम जागृत होकर के अपने काम में लग जाते हैं तो निश्चित तौर पर सफलता आप प्राप्त कर लेते हैं। और ऐसे लोगों के लिए ही लिखा गया है, कृतम में दक्षिणे हस्ते जयो में सभ्याहिता। इसके लिए नहीं लिखा गया है कि जब एकदम सर पर हो, हो तब आप काम करिए, आग लगने पर आप कुआँ खो दिए, तो वो उसके लिए नहीं है। आप एक रणनीतिक तैयारी का मतलब एक सही समय पर अपना डिसीजन लेकर के और उसमें लग जाइए। बहुत सारे लोग रोना रोएँगे कि हम फेल हो गए तो क्या करें। भाई एक बार नहीं, बार बार आपको प्रयास करना पड़ेगा, और अगर सही से प्रयास सही समय से कर देते हैं तो निश्चित तौर पे आप सफल हो जाते हैं। आप सोचिए कि किस पद के लिए आप तैयारी करना चाहते हैं, ये भी तो सोचिए। यहां देख लीजिए, हम थोड़ा सा इसको और सूक्ष्म अध्ययन इसका कर लेते हैं, एक एक पार्ट को उठाते हैं। तो पहले हम किस पर बात करते हैं, सामान्य हिंदी पर बात करते हैं। होगा एक ही पेपर, एक ही साथ होगा, अलग-अलग नहीं होगा, ये ध्यान में रखिए। सामान्य हिंदी पर हम बात करते हैं और इस सामान्य हिंदी में क्या-क्या आता है इसको आप जान लीजिए। पहला जो हमारा पार्ट होगा, यानी इसमें जो है पहला जो पार्ट होगा वो होगा अपठित गद्यांश का। क्या होगा? पहला जो हमारा पार्ट, पार्ट होता है वो होता है अपठित गद्यांश। किसका होगा? अपठित गद्यांश का होगा, अपठित गद्यांश, ठीक है, इसका होगा। अभी मैं एक एक करके बात करता हूं, आप समझते जाइए। ये कितने अंक का होगा? 100 अंक का। अभी मैं पूरा अंक आपको बता भी देता हूं, ये 100 अंक का होगा, ठीक है। अपठित गद्यांश, अपठित गद्यांश मतलब ऐसा गद्यांश रहेगा जो पढ़ा हुआ नहीं रहेगा, इसका तात्पर्य यही होता है अपठित गद्यांश का। इसमें पूछा क्या जाएगा, जो आपको सिलेबस दिया है अकॉर्डिंग टू कमीशन, मैं सिलेबस बता रहा हूं, नहीं तो मुझे करना होगा तो मैं थोड़ा सा सिस्टमेटिक करूंगा। वह गैर सिस्टमेटिक है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं। उन्होंने पहला पॉइंट जो लिखा है अपने सिलेबस में जो दिया है, अपठित गद्यांश का संक्षेपण दिया है। पहला पॉइंट अपठित गद्यांश का, यानी इसमें अगर हम एक पॉइंट करते हैं, अगर हम वन पॉइंट मान लेते हैं, तो अपठित गद्यांश का यहां पर संक्षेपण देगा। आपसे जो पूछा जाएगा, ये क्या पूछा जाएगा? अपठित गद्यांश का संक्षेपण। मैं लिख दूं क्या? चलिए, अपठित गद्यांश का संक्षेपण यानी समझ रहे हैं, अपठित गद्यांश का संक्षेपण रहेगा पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट रहेगा, इसी अपठित गद्यांश से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा। दूसरा पॉइंट संबंधित प्रश्न रहेगा। कैसा रहेगा? संबंधित प्रश्न रहेगा। किससे संबंधित प्रश्न रहेगा? किससे? अपठित गद्यांश से ही रहेगा। क्या रहेगा? संबंधित प्रश्न रहेगा, ठीक है। दो, दो बिंदु। तीसरा उन्होंने जो डिस्क्राइब किया है अपने सिलेबस में, वो कहे हैं कि रेखांकित अंशों की व्याख्या हम करेंगे। क्या करेंगे? तीसरा हम क्या करेंगे? रेखांकित अंशों की व्याख्या। अब ये पूछेंगे, जो लोग मान लीजिए देते हैं वो तो ठीक है, जानते हैं रेखांकित अंशों की व्याख्या, अंशों की व्याख्या ये आपसे पूछा जाएगा। अभी मैं बताता हूं है क्या ये, अभी मैं इसको बता रहा हूं। चौथा जो पॉइंट है ये क्या है? चौथा पॉइंट ये है, शीर्षक है, यानी इस गद्यांश का शीर्षक क्या होगा, ये कमीशन ने निर्धारित किया है, इसी रूप में उन्होंने लिखा है। ठीक, हमको लिखना रहता तो मैं नंबर के हिसाब से क्रम बनाता, जितने नंबर का पूछा जाता है उस हिसाब से मैं बनाता, लेकिन उन्होंने पूछा उसी रूप में मैं आपको व्याख्या कर दे रहा हूं। एक गद्यांश देगा, ठीक है, उस गद्यांश में संक्षेपण पूछा जाएगा, यानी इसका ओवरऑल व्यू क्या है। अगर मान लीजिए वो संक्षेपण देते हैं 20 लाइन का, तो आपको कितने 4 से 5 लाइन में उसका पू, पूरा का पूरा निहितार्थ लिख देना होता है, यानी संक्षेप कर देना होता है। ये कहलाता है संक्षेपण। और ये कितने अंक का होगा? ये प्यारे, ये 10 अंक का होगा। कितने अंक का? 10 अंक का ये होता है, पूछा जाता है। संक्षेपण जो आप करते हैं वो कितने अंक का होता है? 10 अंक का। बहुत महत्वपूर्ण ये भाग है, ध्यान में समझिएगा। दूसरा, इससे संबंधित जो प्रश्न होते हैं, यह प्रश्न यानी एक कोई प्रश्न देगा, मान लीजिए कोई पैराग्राफ है अपठित गद्यांश है, उससे क्या करेंगे, एक प्रश्न ये देंगे, ठीक है। वह एक प्रश्न जो होगा वो कितने अंक का होगा? वो 5 अंक का होगा। कितने अंक का? 5 अंक का होगा, ठीक है। रेखांकित अंशों की व्याख्या करेंगे। जो होता क्या है कि अपठित गद्यांश दे दिया जाता है, उसमें बीच बीच में वो क्या करते हैं, अंडरलाइन कर देते हैं, रेखांकित कर देते हैं। दो रेखांकित कभी कभी कर देते हैं, कभी तीन रेखांकित कर देते हैं, नहीं तो कभी दो ही करेंगे, हो सकता है उनका मन है कभी एक भी कर सकते हैं। ये डिपेंड है, जो पूछता है, पेपर सेटर है, उस पर डिपेंड करता है वो कितना रेखांकित, तो उसी की आपको उसी पंक्ति की लेकर के, उसी अपठित गद्यांश से लेकर के आपको क्या करनी पड़ती है, व्याख्या करनी पड़ती है। तो जो रेखांकित अंशों की व्याख्या है, इसको जब हम क्या करेंगे, व्याख्या करेंगे, मैं पढ़ाऊंगा तो आपको इसका विस्तृत तौर पर बताऊंगा कैसे आप व्याख्या करेंगे, नहीं आता है तो फिर कैसे आप करते हैं, कैसे हम तत्कालिक रूप में, बात यह नहीं है कि हम कर ले जाते हैं, बात यह है इन दिस समय, यानी हम उस समय के अंतर्गत कैसे हम कर ले जाएँ, ये सबसे महत्वपूर्ण होता है। ये नहीं है कि बैठे रहिए और करते रहिए, उस समय के अंतर्गत हम कैसे अपने प्रश्न का जवाब समुचित रूप से दे सकें। ये कितने अंक का होगा? ये छह अंक का होगा। कितने अंक का? छह अंक का होगा। ठीक है, अब आ जाइए, क्या है ये? शीर्षक है। शीर्षक कितने अंक का होगा? यह चार अंक का होगा। शीर्षक क्या होता है? शीर्षक जानते हैं क्या होता है? जैसे मूल बिंदु केंद्र, जिसके चारों तरफ क्या होते हैं, पूरी पैराग्राफ एकदम घूम रही है, तो आपको वही शीर्षक होता है। कैसे निकाला जाता है मैं आपको बताऊंगा। मैं आपको इस चीज के बारे में आपसे चर्चा करूंगा कि आप शीर्षक कैसे निकालिए। तो ये आपके क्या रहे भाग, यानी अपठित गद्यांश का कितने, दस अंक, पांच पंद्रह, पंद्रह छह इक्कीस, इक्कीस चार पच्चीस, यानी अपठित गद्यांश कितने अंक का होगा? पच्चीस अंक का। सौ में से पच्चीस अंक यानी एक बटे चार अंक कौन ले जा रहा है? यह आपका अपठित गद्यांश ले जा रहा है, जिसके बारे में कितना महत्वपूर्ण ये है आप ये सोच लीजिए। और यहां से बहुत ही बेहतरीन नंबर उठाए जा सकते हैं, बहुत ही जबरदस्त तरीके से आप इसको नंबर उठा सकते हैं। तो ये सौ अंक का मैं डिवाइडेशन कर रहा हूं, ठीक है। तो ये रहा पहला आपका अपठित गद्यांश, पहला भाग, ठीक। आइए दूसरा हम चलें, सौ अंक में और क्या पूछा जाएगा, दूसरा नंबर, इसको आप देख लीजिए। दूसरा जो यहां दिए जाते हैं वह पत्र से रिलेटेड होता है। क्या होता है? पत्र होता है, ठीक है, पत्र होता है, यानी पत्र से संबंधित आपको पूछे जाते हैं। अब इन पत्रों में क्या-क्या आपको पूछा जाता है पत्र में, इसमें जो है एक पॉइंट पत्र से पूछा जाता है, एक शासकीय पत्र पूछा जाता है, शासकीय पत्र ये पूछा जाता है। दूसरा जो है पूछा जाता है अशासकीय पत्र पूछा जाता है, अशासकीय पत्र पूछा जाता है। यह शासकीय पत्र हो गया, ये अशासकीय पत्र हो गया, यानी दो पत्र हो गए ये। इसके अलावा आपको कार्यालय आदेश पूछा जाता है, यानी तीसरा जो पूछा जाता है वो क्या पूछा जाता है? कार्यालय आदेश, कार्यालय आदेश पूछा जाता है, ठीक है। आप ध्यान से समझिएगा, आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, जो आयोग ने दिया है इधर उधर दिया है, स्पष्ट नहीं, इसी को ज्ञाप भी लिख दिए हैं। तो ये कार्यालय आदेश आपको पूछा जाता है। चौथा जो पॉइंट आपसे पूछा जाता है यह अधिसूचना पूछा जाता है।
क्या? अधिसूचना पूछा जाता है, ठीक है, अधिसूचना। मैं इसके बारे में आपको डिटेल बताऊँगा कि क्या होते हैं। पांचवा जो पूछा होता है, यह प्रेस विज्ञप्ति पूछा जाता है, प्रेस विज्ञप्ति पूछा जाता है, प्रेस विज्ञप्ति। और छठा जो होता है, ये होता है परिपत्र होता है, परिपत्र होता है, ठीक है। ये छह लेटर यानी छह आपको यहाँ से लेटर पूछे जाएँगे। इन छह लेटर में से आपको कोई एक लेटर पूछा जाएगा, है तो छह, लेकिन पूछा कितना जाएगा? एक। या तो शासकीय दे सकते हैं या तो अशासकीय, ठीक है, जिसे अर्धशासकीय भी कहते हैं। अशासकीय मतलब अर्धशासकीय इसको कह सकते हैं। तो हालाँकि उन्होंने अशासकीय मेंशन किया है, लेकिन ये क्या है? अर्धशासकीय है। कार्यालय आदेश या अधिसूचना पूछ सकते हैं, प्रेस विज्ञप्ति पूछ सकते हैं, सर्कुलर पूछ सकते हैं, यानी परिपत्र पूछ सकते हैं। इनमें से या तो कोई एक प्रश्न एक दे देंगे कि आप कार्यालय आदेश लिखिए, हो सकता है कोई वो विषय दे दें, उस विषय को इंगित करते हुए आपसे पूछ लिया जाए, ऐसा भी हो सकता है। या तो आपको सीधा सीधा पूछा जा सकता है, कोई एक शासकीय पत्र लिखिए और इसका उदाहरण प्रस्तुत कर लीजिए, या शासकीय पत्र किसे कहते हैं और इसका उदाहरण प्रस्तुत कीजिए, ऐसा पूछा पूछा जा सकता है। अर्ध सरकारी पत्र या शासकीय पत्र किसे कहते हैं, इसका उदाहरण दे दीजिए, ऐसा भी पूछा जा सकता है। यही सारी बिंदु सब में ये लागू किया जा सकता है। या तो हो सकता है कि अंतर पूछ दें, कार्यालय आदेश से अधिसूचना में क्या अंतर है, परिपत्र एवं अशासकीय पत्र में अर्ध सरकारी पत्र में क्या अंतर है, परिपत्र एवं शासकीय पत्र में क्या अंतर है, ऐसा भी पूछा जा सकता है। और एक उदाहरण प्रस्तुत करिए। कुल मिलाकर के इनसे एक प्रश्न आपको बनने ही बनने हंड्रेड परसेंट, यानी पेपर है आउट, सीधा सीधा जानिए। कमीशन ने कहा कि मैं पेपर आउट कर दे रहा हूँ, अगर तुम्हारे में दम है तो तुम लो। भाई इससे क्या है कि उसने कहा मैं छह लेटर दे रहा हूँ, इस छह लेटर को ही आपको तैयार करना है और इसी में छह में से आना है, लेकिन फिर भी हम नहीं तैयार कर पा रहे हैं। आखिर क्यों भाई, क्यों नहीं तैयार कर पा रहे हैं? इसमें समस्या क्या है और क्या है? आप जो है कभी इधर कभी उधर कभी इधर कभी उधर, यही घूमते हुए रह रहे हैं और मिस करते हुए चले जा रहे हैं। या फिर सोचिए, और ये कितने अंक का है? ये जो है पत्र जो है, जो ये टोटल है, ये कितने अंक का है? बीस अंक का है।
सामान्य नहीं है। 20 अंक का कोई भी एक पूछेगा, वह 20 अंक का पूछेगा, या तो दो पार्टों में इसको बांट देगा, या तो जैसे मान लीजिए पूछा कार्यालय आदेश किसे कहते हैं, इसका उदाहरण प्रस्तुत कीजिए, तो 10-10 नंबर हो जाते हैं, इस प्रकार से भी होते हैं। या तो पूछ दिया जाए शासकीय एवं अर्ध सरकारी, सरकारी एवं अर्ध सरकारी पत्र में अंतर स्पष्ट कीजिए, एक उदाहरण प्रस्तुत कीजिए। जैसे पिछली बार यही पूछा था, सरकारी एवं अर्ध सरकारी में अंतर संभवतः पूछा था, उदाहरण प्रस्तुत करने के लिए कह दिया था, तो अंतर आपको बता देना है, उदाहरण देना, अंतर पे 10 नंबर, उदाहरण पे 10 नंबर, 20 नंबर हो गए खटाक दे। और ये सब क्या है, मैथमेटिकल नंबर है, आपको कटते नहीं है, मिल जाते हैं, पूरे के पूरे मिल जाते हैं। तो दूसरा जो पॉइंट हुआ वो क्या हो गया, यह पत्र से रिलेटेड हो गया। यही छह पत्र आपको लिखना है, यही छह पत्र आपको तैयार करना है। अब आप सोचिए कि कितना कठिन है, हाँ? बहुत कठिन है क्या? बहुत कठिन है। तो कोई तो मुझे तो नहीं लग रहा है कि बड़ी बात है ये कि इसको तैयार करना, आसानी से तैयार हो सकता है, प्रैक्टिस से करना पड़ेगा, तैयार हो जाएगा। तीसरा जो पॉइंट है, ये दो पॉइंट हुए, कितना नंबर, 20 नंबर। तीसरा आ जाइए, तीसरे बिंदु पर आ जाइए। तीसरा बिंदु ये, ये जो देते हैं वो कहते हैं कि हम हिंदी से अंग्रेजी पूछेंगे। क्या? हिंदी से, यानी इसको मैं दो पॉइंट में कर लेता हूं, ठीक है। मैं एक कर सकता हूं, केवल लिख दूं, अनुवाद लिख दूं, ठीक है। ये तो अनुवाद में तीसरा पॉइंट कर दूं। अब तीसरे का एक पॉइंट जो अनुवाद है, मैं इसी अनुवाद को दो भागों में विभाजित कर देता हूं, ठीक है। तो आपको चीजें समझ में आ जाएगा। यहां पर क्या है, पहला जो अनुवाद है इसका, कहते हैं कि मैं हिंदी दूंगा, हिंदी से अंग्रेजी, ठीक है। यानी हिंदी से क्या हो जाएगा, जिसको हिंदी टू इंग्लिश आप करते हैं, ठीक है, यही कहते हैं हिंदी टू इंग्लिश पूछा जाएगा। यानी कोई आपको चार सेंटेंस पूछ देंगे, यानी जो अनुवाद हम लोग कक्षा, हमको लग रहा है कि जब हम लोग पढ़ते थे कक्षा छह से अंग्रेजी पढ़ना स्टार्ट किए, तो अनुवाद पूछा जाएगा, वह जाता है, शायद वह जाता है, वह जाता तो ही था, इसी का अनुवाद करिए, ऐसा है। एक राजा था, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। संभवतः उससे मेरी मुलाकात होगी, इसका अनुवाद करिए, ऐसा पूछ लिया जाएगा अंग्रेजी।
आप बहुत कठिन नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन पूछे जाते हैं। हिंदी से अंग्रेजी। दूसरा जो पॉइंट है इसका, ये क्या है? इंग्लिश टू हिंदी है, ठीक है। क्या है? इंग्लिश टू हिंदी, यानी आपको जो है क्या पूछा जाएगा, अंग्रेजी वो चार दे देंगे और उसका हिंदी में आपको अनुवाद करना है। तो ये भी आपको कितने अंक का होता है? ये कितने अंक का होता है बताइए? ये होता है दस अंक का। कितने अंक का? दस अंक का होता है। ये भी कितने अंक का होता है? दस अंक का। ये भी क्या होता है? दस अंक का होता है, ठीक है। यानी अगर आप टो, टोटल देखेंगे तो अनुवाद कितने अंक का हो गया? अनुवाद जो हो गया ये बीस अंक का हो गया। हो गया कि नहीं? ये बीस अंक हो गया, ठीक है। ये रहे तीन सेक्शन हो गए, यानी तीन पार्ट हो गए। तीन पार्ट को मिला करके कितने नंबर का हो गया मुझे बताएँगे? मैं आपको काउंट कर देता हूं। यहां से है पच्चीस नंबर क्या है? अपठित गद्यांश है। आइए पच्चीस जोड़े रहिएगा। बीस नंबर का लेटर, पच्चीस बीस पैंतालीस, बीस नंबर का अनुवाद होगा, ठीक है। यानी अगर आपसे मैं ये कहूं, मैं यहां थोड़ा सा कर दूं, पच्चीस नंबर का अपठित गद्यांश होगा, बीस नंबर का क्या होगा? लेटर होगा, और बीस नंबर का क्या होगा? यह अनुवाद होगा। आप बताइए कितना हो गया? पांच दो छह, पैंसठ हो गया कि नहीं? कितने अंक हो गए? पैंसठ अंक हो गए। पैंसठ अंक का जो पूछा जाएगा यही तीन पार्ट पूछा जाएगा। इसमें कुछ बहुत ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते हैं, ये भी मत जानिए। मान लीजिए सपोज दैट हम कहते हैं कि इंग्लिश से हिंदी आपको नहीं आती है, एक भी आएगा, दो भी आएगा, नहीं दस अंक प्राप्त करेंगे, पांच अंक प्राप्त करेंगे, दो ही दो ही लेंगे, दो एक ढाई अंक का होता है, एक जो है ढाई अंक का होगा, चार पूछे जाएंगे। ऐसे इसमें तो हो सकता है कि आपको दो ही पूछा जाए, दो ही आप करें, दो करेंगे, तीन करेंगे, चार करेंगे, यही तो हो सकता है। तो जितना करेंगे उतना नंबर पाएंगे, जीरो तो नहीं पाएंगे, ये पक्का है, क्योंकि तीन तो इतने आसान रहते हैं कि सारे लोग कर ले जाते हैं, नहीं तीन तो दो तो एकदम रहेंगे, आसान रहेंगे, सभी लोग कर ले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ दो तीन कठिन रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ पे थोड़ा सा आप कम करते हैं तो ऊपर आप बढ़ा लीजिए। हम कहाँ कह रहे हैं पूर्णांक में पूर्णांक लाइए, मैं भी तो नहीं कह रहा हूं, और ना कमीशन कहता है कि बेटा पूर्णांक में पूर्णांक लाओ, क्योंकि पूर्णांक में पूर्णांक ला दोगे तो फिर कमीशन का अस्तित्व नहीं रह जाएगा। वो कहाँ कह रहा है? वो तो कह रहा है साठ पैंसठ परसेंट लाइए, एकदम टॉप कर जाइए, वो तो यही कहता है। तो आपको जो है यहां पर तीसरा क्या हो गया? अनुवाद से हो गया, ठीक। आइए चौथे पॉइंट पर आइए। चौथा पॉइंट जो क्या है, यहां चौथे सेक्शन पे अगर हम आते हैं तो अब आपके पास कितने बच गए? पैंसठ ऑलरेडी पहले हो चुके थे, पैंसठ हो चुके थे, सौ में से पैंसठ आपको ऑलरेडी ये हो चुका है, पैंसठ आपने गेन कर चुका है, ठीक है। कितने बच गए भैया? ये सौ है, सौ को एक भाग में पैंसठ भाग बांट दिए, यानी एक पार्ट पूरा मान लीजिए, एक पार्ट इस सौ अंक में एक पार्ट पूरा हो गया। अब दूसरा पार्ट जो हुआ वो व्याकरण का हुआ, कितना अंक का हुआ? पैंतीस अंक का। पैंतीस अंक का क्या पूछा जाएगा? व्याकरण पूछा जाएगा। पैंतीस अंक का क्या? व्याकरण पूछा जाएगा। इसमें क्या पूछा जाएगा ये आप जान लीजिए कि व्याकरण वाले पोर्शन में क्या पूछा जाएगा। इसको भी आप समझ लीजिए कि व्याकरण वाले पोर्शन में क्या पूछते हैं। यहां आ जाइए, व्याकरण वाले पोर्शन में आप ये देख लीजिए क्या पूछा जाता है। दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है तो मैं पढ़ दे रहा हूं, ठीक, या मैं बड़ा कर दे रहा हूं, ठीक है, आप इसको समझ लीजिएगा। मैं इसको बड़ा कर दे रहा हूं। यहां देखिए, यहां पर दिया गया है 35 अंक में इतना पूछा जाएगा। अभी मैं बताता हूं। 35 अंक के लिए वर्णमाला आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक, शब्द रूप पढ़ना पड़ेगा, अनेकार्थी शब्द पढ़ना पड़ेगा। मैं चिंता मत करिए, आज ही सब तो आ नहीं जाएगा, अगर मैं क्लियर भी कर दूंगा तो आ नहीं जाएगा कि चलिए आज ही आपको आ जाएगा। मैं पढ़ाऊंगा, मैं जो है आपको शुरू से लेकर के, बेस से लेकर के मैं पढ़ाऊंगा और अच्छी तरीके से पढ़ाऊंगा, याद भी करा दूंगा। इसलिए आप ये मत सोचिए कि याद कैसे होगा, ये हमारे ऊपर छोड़िए। तत्सम तद्भव ये भी आपको पूछा जाएगा। विलोम, इसके समास, विलोम, पर्यायवाची यहां लिख दिया गया है, कोई बात नहीं है। विलोम, पर्यायवाची, समास पूछा जाएगा, विराम चिन्ह पूछा जाएगा, ठीक है। तो एक पेज में आ जाएगा ना, और कोई बात नहीं है। मैं बोल रहा हूं आपको मिल भी जाएगा, मैं भिजवा दूंगा, ठीक। हिंदी वर्णमाला हो गया, यानी यहां तक मैंने कहा शब्द रूप की बात, अनेकार्थी की बात क्या होता है मैं आपको बताऊंगा, तत्सम तद्भव की बात, विलोम की बात, पर्यायवाची, समास, विराम चिन्ह, ये चिन्ह होता है, ठीक है। वाक्य रचना, मुहावरा एवं लोकोक्ति, ये भी पूछा जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
यहाँ पे वर्तनी एवं वाक्य संबंधित, वर्तनी एवं वाक्य से रिलेटेड पूछा जाएगा, वर्तनी एवं वाक्य, ठीक है, संबंधित त्रुटियाँ हैं। अर्थबोध, पर्यायवाची मैंने बता चुका। क्षेत्रीय एवं विदेशी शब्द भंडार, ये आपको तद्भव तत्सम पढ़ाऊँगा, वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। देशज और विदेशज यहीं पे आ, आ जाएँगे। क्या है ना, कमीशन के जो लोग हैं ना, ये मैं नहीं कहूँगा, कुछ उंगली नहीं उठाऊँगा, लेकिन ये जो सिलेबस बनाने वाले हैं ना, इतना उल्टा सीधा कर दिए हैं कि आप सोचेंगे ये कहाँ से कहाँ जा रहा है, होता कुछ भी नहीं है। जब मैं पढ़ाऊँगा आपको कुछ भी नहीं होगा, एकदम सिस्टमेटिक चीजें हैं, लेकिन इधर से उधर, उधर से उधर, अब कोई क्षेत्रीय इधर आ जाएँगे, विदेशी उधर चला जाएगा, तद्भव इधर, तत्सम इधर चला जाएगा, मतलब एकदम इधर उधर करके ये अपना किए हैं। मैं सिस्टमेटिक आपको बताऊँगा। संधि पूछा जाएगा, क्रिया पूछी जाएगी, शब्द रचना, अर्थ, उत्तर प्रदेश की मुख्य बोलियाँ और हिंदी भाषा के प्रयोग में होने वाली अशुद्धियाँ। ये आपका व्याकरण से रिलेटेड क्वेश्चन है। कितने अंक का होगा? पैंतीस अंक का। कितने अंक का ये होगा? पैंतीस अंक का होगा। अब ये नहीं है कि सबसे पूछेंगे, इस पैंतीस में ऐसा नहीं है कि वो सबसे पूछते हैं, इससे दो नंबर, इससे चार नंबर, इससे तीन नंबर, इससे एक नंबर, इससे दो नंबर, ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं। उनकी मर्जी है, उनकी मर्जी जो टॉपिक उठा लें, ठीक। ये भी नहीं है कि चलिए सबको तैयार, सबको तो तैयार करना है, लेकिन इससे दो नंबर आएगा, इससे तीन नंबर आएगा। ये उनका विवेक पर उन पे आधारित है कि वो क्या करेंगे। पिछली बार उन्होंने किया क्या था, यहाँ से, और ये हमेशा होता है, मुहावरा एवं लोकोक्ति से इन्होंने प्रश्न पूछ दिया। कितने अंक का? पंद्रह अंक का। यानी मुहावरा और लोकोक्ति से कितने अंक का पूछ दिया इन्होंने? पंद्रह अंक का पूछ दिया। ठीक, पाँच पूछा, पाँच पूछा और तीन तीन अंक का एक पूछा, यानी पाँच मुहावरा पूछे, एक जो है तीन अंक का पूछ दिए। डेढ़ नंबर इसमें क्या था? अर्थ पे था, और डेढ़ नंबर मिलता है किस पर? उसके व्याख्या पर मिलता है। तो मुहावरा में आप ये जान लीजिए, मुहावरा या लोकोक्ति में जब भी पीसीएस का भी कमीशन का ये ट्रेंड रहा है कि यहाँ पे अर्थ पूछता है, यहाँ आपको लिखना पड़ता है, इसके अर्थ लिखना पड़ता है, उसकी व्याख्या यानी वाक्य प्रयोग करना पड़ता है। तो यहाँ पर जो है ना, ये तीन नंबर में ये आधा डेढ़ नंबर अर्थ के होते हैं और डेढ़ नंबर किसके होते हैं? व्याख्या के होते हैं। अगर अर्थ आपका सही है तो डेढ़ नंबर मिल जाएगा, अगर व्याख्या गलत है तो डेढ़ नंबर कट जाएगा। ऐसा सिस्टम है, मैं आपको बताऊँगा इसमें। तो ये पंद्रह नंबर यहाँ से पूछ दिए थे महोदय, इस टॉपिक से पूछ दिए थे। संधि से उठा करके इन्होंने दस नंबर का पूछ दिया था इस टॉपिक से, दस नंबर का अकेले पूछ दिया था।
दस नंबर का। पूछे थे स्वर संधि किसे कहते हैं, इसकी, इसके भेद बताइए, उदाहरण दे दीजिए, बस खत्म, ऐसा पूछ दिए थे। आज दस नंबर, पंद्रह दस पच्चीस हो गया। पाँच नंबर का ये पूछे थे क्या, पर्यायवाची, कहाँ है पर्यायवाची। पाँच अंक का क्या पूछ लिए थे, ये पर्यायवाची पूछ दिए थे। एक एक पर्यायवाची पूछे थे, दिए थे, शब्द दिए थे, उसके बताए थे कि आप एक एक पर्यायवाची पूछ दीजिए, तो पाँच अंक का पर्यायवाची पूछ दिए थे। और इसके अलावा यहाँ वाक्य शुद्धिकरण से आपको पूछे थे, वर्तनी एवं वाक्य वाले सेंस से, वर्तनी एवं वाक्य, इससे आपको पाँच अंक यहाँ से पूछ लिए थे, पाँच अंक यहाँ से पूछ लिए थे। अब पाँच, अब यहाँ से मैं जोड़ लेता हूँ, पंद्रह, पाँच बीस, पाँच पच्चीस, पच्चीस दस, पैंतीस, कितना हो गया पैंतीस। कितना अंक अब मैं आऊँ उस पर आऊँ, चलिए यहाँ देखिए पैंतीस अंक, पैंसठ आपसे पूछा गया और यहाँ पैंतीस पूछा गया। पैंतीस जो है व्याकरण वाले सेक्शन से पूछा गया है, जो एकदम आसान है, एकदम मैथमेटिकल नंबर है इस पर। सही तो सही, मिलना है तो मिलना है, गलत तो गलत। ये इतना जबरदस्त है पैंतीस, और पैंसठ में तो कुछ है ही नहीं। पैंसठ में बीस नंबर लेटर का रखा है, पच्चीस नंबर गद्यांश का कितना हूँ आप करेंगे ना, थोड़ा सा भी अगर समझ होगा तो आपको अठारह नंबर, बीस नंबर, सोलह नंबर ये सब मिल जाते हैं, ऐसा मिल जाएगा। नहीं कुछ तो पंद्रह तो मिल ही जाएगा। हम भी नहीं कह रहे हैं कि आप जो है एकदम टॉपर में एकदम जो है सौ में सौ लाइए, मैं भी नहीं कह रहा हूँ और कोई भी नहीं ला सकता है। तो इसलिए लेकिन हम प्रयास अधिक से अधिक कर सकते हैं और प्रयास करेंगे तो आपका प्रयास क्या होगा, फलीभूत हो जाएगा, ये ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पर जो मैं इसके पहले बता रहा था सौ अंक का, जो मैंने यहाँ पे आपसे खाका खींचा था, यहाँ पे सौ अंक का, ये सामान्य हिंदी का कितना अंक हो गया, सौ अंक हो गया। अब ये टाइम आपको मैनेजमेंट करना है कि रहेगा तीन घंटे, एक ही पेपर में रहेगा। एक पेपर में खंड ए, खंड ए करके या क करके यह रहेगा, और खंड ख यानी खंड बी करके ये रहेगा, एक ही पेपर में रहेगा। अब चाहे इसको आप अधिक समय दीजिए, इसको अधिक समय दीजिए, ये डिपेंड है आपको कैसे आप समझते हैं और कैसे आप करते हैं, ये आप पर निर्भर करता है। आइए खंड बी पर आ जाइए। खंड बी थोड़ा सा देखते हैं क्या है, ऐसे है, यानी खंड बी।
खंड बी आ जाइए। खंड बी में कुछ भी नहीं है, यानी कितने अंक का है? सौ अंक का है, ठीक है। इसमें सौ अंक में होगा क्या? यहाँ भी आपको दो पार्ट दिए गए हैं, यानी एक जो दिया गया है क दिया गया है और एक ख दिया गया है। क से रिलेटेड कितने निबंध रहेंगे? तीन निबंध रहेंगे। यहाँ आपसे समझिए, यहाँ आपको समझिए, यहाँ आपके कितने रहेंगे? तीन निबंध रहेंगे, ठीक है। यहाँ तीन निबंध, यहाँ भी कितने निबंध रहेंगे? तीन निबंध रहेंगे, ठीक है। यानी ये तीन निबंध रहेंगे। अभी मैं इसको डिस्क्राइब इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि इसको डिस्क्राइब रवि सर आपको करेंगे, ठीक है। मैं ये बता दे रहा हूँ कि यहाँ से तीन निबंध दिए जाएँगे। इन तीनों में से जैसे भाषा संस्कृत पूछा जाता है, योजनाओं से पूछा जाता है, सामाजिक समस्याओं से पूछा जाता है, प्राकृतिक आपदाओं से पूछा जाता है, विज्ञान एंड टेक्नोलॉजी से पूछा जाता है, तमाम भिन्न भिन्न आयामों से क्या रहते हैं, ये प्रश्न रहते हैं। इन तीनों में से, इन तीनों में से कोई एक करना है, एक करना है। इन तीनों में से कोई एक करना है, एक करना है। चाहे आप इस जो तीन सेक्शन है, तीन निबंध रहेंगे, तीन निबंध रहेंगे इस यहाँ पे, यहाँ रहेंगे तीन निबंध, दो पार्ट में यहाँ पर भी विभाजित रहेगा। कुल मिलाकर के आपको यानी यहाँ से एक क्वेश्चन करना है, यहाँ से एक, एक निबंध करना है। ये टोटल हो गए कितने? दो निबंध हो गए। कितने हो गए? दो निबंध हो गए, ठीक है, दो निबंध हो गए। अब यहाँ से अब एक निबंध बताइए कितने अंक का हो जाएगा? ये हो जाएगा पचास अंक, और ये भी कितना हो जाएगा? पचास अंक। यानी ये कितने अंक का हो गया? दोनों मिलाकर के सौ अंक हो गया। कितने अंक हो गया? सौ अंक हो गया। यही ऐसे में पूछा जाएगा। ऐसे में जितने भी आपको बेहतरीन शिक्षक रवि सर इसके बारे में पूरा बताएँगे कि हम लोग कैसे मिलकर के एकदम बेहतरीन टीम के साथ आपके समक्ष प्रस्तुत होते हैं। हम केवल वादा नहीं करते हैं, वादा नहीं करते हैं, काम करते हैं, केवल कहते नहीं हैं, काम करते हैं, उस पर चलते हैं और वो फलीभूत होता है। इसके उदाहरण आप हैं जो आप रिप्लाई देते हैं, आप बताते हैं कि हाँ सर आप करते हैं, ऐसा वास्तव में क्लास में हमारे साथ किया जाता है।
तो एक जो है पूरा खाका जो है ये बीईओ का आपका हो जाता है, किसका? खंड शिक्षा अधिकारी का। यानी पूरा खंड शिक्षा अधिकारी में आपको सेकेंड पेपर यानी जो हिंदी से रिलेटेड, हिंदी और निबंध से रिलेटेड है, वो 200 अंक के होते हैं और ये तीन घंटे के होते हैं। इसमें मैंने आपको सब कुछ डिस्क्राइब करके बता दिया कि ये ये पार्ट होता है, ठीक है। तो बाकी बाकी के लिए आगे हम आपसे मिलते रहेंगे और आपसे चर्चा करेंगे इसको लेकर के। जो आपको टॉपिक चाहिए, आपको जो भी कठिन टॉपिक लगता है कि सर इस टॉपिक को मुझे नहीं समझ में आता है, बता दीजिए, या आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, आप करिएगा, कमेंट करिएगा। निश्चित तौर पे मैं देखूँगा, जो ज्यादा कमेंट आएगा जिस टॉपिक पे उसी टॉपिक को मैं उठा लूँगा और बता दूँगा कि पब्लिकली तौर पे बिना कुछ शुल्क के आपको बताऊँगा, यानी पब्लिकली तौर पे हम क्या करेंगे इसको हम आपको बता देंगे, ठीक है। एडमिशन की प्रक्रिया ओपन है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप फ्री टेलीग्राम चैनल यहाँ पर दिया गया है और उसको ज्वाइन कर लीजिए, पूरे आपको डिटेल इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी और आप निश्चित तौर पे संस्था के साथ जुड़िए और हम आपके साथ बिना निसंकोच आप जानिए कि कदम से कदम मिलाकर के आपको चलने के लिए तैयार है, ठीक है। पुनः मुलाकात होती है, तब तक के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत आशीर्वाद, धन्यवाद, जय हिंद।